हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। देखो यार, आज हम बात करने जा रहे हैं jl50 नाम की सीरीज़ की, जो जस्ट रिसेंटली Sony LIV पे रिलीज़ हुई है। अगर आप इस सीरीज़ को एंजॉय करना चाहते हो तो उसके लिए आपको Sony LIV की मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। सो, आज मैं आपको इसकी कंप्लीट स्टोरी और एंडिंग के बारे में बताऊंगा और उसी के साथ आपको ये भी बताऊंगा कि आप इस सीरीज़ में क्या-क्या देख सकते हो। देखो यार, ये जो कंप्लीट सीरीज़ है ये साइंस फिक्शन सीरीज़ है और साइंस फिक्शन में ऐसा पहली बार ट्राई करना एक बहुत बड़ी बात है, जिसकी वजह से मेरे हिसाब से ये one of the best trial होगा साइंस फिक्शन के टाइप, साइंस फिक्शन वाले जॉनर के ऊपर ट्राई करने के लिए, जिसकी वजह से अगर आप साइंस फिक्शन टाइप की सीरीज़ को पसंद करते हो तो ये सीरीज़ आप ही के लिए बनी है। So without wasting any time let's start the video. So कहानी की शुरुआत में हम वेस्ट बंगाल के एक छोटे से गांव को देखते हैं, जहां पर कुछ लड़के लड़कियों का ग्रुप एक साथ खेल रहे थे और तभी अचानक से इनके ऊपर से प्लेन उड़ता है, जहां पर जो प्लेन था ये माउंटेन एरियाज में जाकर ही क्रैश से क्रैश से सामना करता है, जहां पर इस क्रैश की वजह से वहाँ के जो गांव के लोग थे वो सभी रिपोर्टिंग करते हैं और तभी इस रिपोर्टिंग के अनुसार एनडीआरएफ की जो टीम थी वो टीम वहाँ पे पहुंचती है ताकि वो लोगों को बचा सके और उस क्रैश में जितने भी लोग दबे हुए हैं उन सभी को रेस्क्यू कर सके। अब यहाँ पर इस बात की खबर कलकत्ता के सीबीआई ऑफिस पे पहुंच जाती है, जहाँ पर कलकत्ता से ही एक बहुत बड़ा प्लेन, प्लेन टेक ऑफ हुआ था, लेकिन उसका भी कोई अता पता नहीं था, जिसकी वजह से सीबीआई टीम को ऐसा लगता है कि शायद जो प्लेन वेस्ट बंगाल के छोटे से गांव में मिला है वो एक्चुअली वही प्लेन होगा, जिसकी वजह से वो दो ऑफिसर्स मतलब सीबीआई की जो टीम थी वो अपने दो ऑफिसर्स शांतनु और नौरंग इन दोनों को उस साइट पे भेजते हैं, जहां पर शांतनु और नौरंग ये दोनों जब उस साइट पे जाते हैं तब ये दोनों साइट में जाकर एनडीआरएफ की जो टीम थी वो इन्हें ये कहती है कि दो सर्वाइवर्स निकले हैं, जिसमें से एक पायलट और एक पैसेंजर है, लेकिन आप जिस प्लेन की खोज कर रहे हो ये वो प्लेन नहीं है, because जिस तरह का इसका डिज़ाइन है ये उस तरह का प्लेन नहीं है, जिसकी वजह से अगर आप चाहे तो इसे करीब से भी देख सकते हैं। जहाँ पर शांतनु और नौरंग ये दोनों जो थे ये इस प्लेन को करीब से देखते हैं, जहाँ पर इस प्लेन को देखने के बाद इन्हें ये बात पता चलती है कि ये प्लेन jl50 है। अब यहाँ पर jl50 की ये कहानी थी कि 35 इयर्स पहले jl50 take off तो कलकत्ता से हुआ था, लेकिन वो कभी वहाँ पर मतलब जिस डेस्टिनेशन पे इनको जाना था उस डेस्टिनेशन पे कभी ये बोर्ड ही नहीं हुआ, जिसकी वजह से इसे क्रैश करार दे दिया गया और उसी के साथ इस केस को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। लेकिन 35 इयर्स के बाद रहस्यमयी तरीके से इस प्लेन की एंट्री होना एक बहुत बड़ा बात थी, जिसकी वजह से शांतनु और नौरंग ये दोनों जो थे ये दोनों काफ़ी ज़्यादा परेशान थे और तब ये दोनों सर्वाइवर्स के जो एक्चुअली सर्वाइवर्स इसमें बचे थे उनके उठने का इंतजार कर रहे थे। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि शांतनु जो था वो एक्चुअली इस बात पे यकीन नहीं करना चाहता था, जहाँ पर उसका ये मानना था कि ये सारी जो चीज़ें हैं ये सिर्फ एक कल्पना मात्र है और उसे ऐसा टाइम ट्रैवल जैसी चीज़ें होना एक इम्पॉसिबल टास्क है, जिसकी वजह से वो ये डिसाइड करता है कि वो जल्दी से जल्दी इस पायलट की मतलब अगर पायलट उठ जाए तो वो उसकी पूरी तरीके से रिकमेंड मतलब पूरी तरीके से रिपोर्टिंग करेगा और उसे साथ उसका पूरा स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेगा, जहाँ पर जो पायलट, मेन को पायलट थी, उसको होश आ जाता है, जिसका नाम था पीहू। और पीहू के साथ जब शांतनु की मीटिंग होती है, तब शांतनु से ये बताता है कि तुम अभी तुम अभी 2019 में हो, जहाँ पर पीहू जो थी, वो ये बात सुन के काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है और तब वो शांतनु का कॉलर पकड़कर ये कहती है कि मुझसे झूठ मत बोलो, ये 1984 ही है। जहाँ पर शांतनु जो था, वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि ये 2019 है और तुम्हें इस बात पे भरोसा करना ही पड़ेगा। जहाँ पर शांतनु जो था वो उससे मीटिंग नहीं कर पा रहा था because of because of Pihu state, जिसकी वजह से शांतनु जो था वो वहाँ से चला जाता है और तब बाकी के सबूत ढूंढना स्टार्ट करता है, जहाँ पर वो इस प्लेन के जितने भी पैसेंजर्स थे जो एक्चुअली बोर्ड कर चुके थे उन सब के बारे में इंफॉर्मेशन निकालना स्टार्ट करता है, जहाँ पर शांतनु जो था वो सबसे पहले पीहू के घर पे जाता है, मतलब जो पुराना घर था पीहू का वहाँ पे जाता है, जहाँ पर उस घर में नए लोग शिफ्ट हो चुके थे, जिसकी वजह से वो जो नए लोग थे वो उन्हें ये कहते हैं कि यहीं पर ही मतलब इसी घर के पास एक और घर है जहाँ पर एक बहुत बूढ़े अंकल रहते हैं और उन्हें यहाँ के पूरे कॉलोनी के बारे में पता है, जिसकी वजह से अगर आप चाहे तो उनसे पुराने लोगों के बारे में भी पूछ सकते हैं। जहाँ पर शांतनु और नौरंग ये दोनों जब उस अंकल से बात करते हैं तब उस अंकल का ये कहना था कि एक्चुअली घोष परिवार जो था वो यहाँ पर रहा करता था, जिसमें से उनकी जो बहू थी पीहू वो एक्चुअली माँ बनने वाली थी, लेकिन माँ बन, बनने के बाद उसके बेटे की मौत होने की वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। और तब उनके जो हस्बैंड थे, मतलब पीहू के जो हस्बैंड थे वो एक आर्मी ऑफिसर थे, लेकिन ड्यूरिंग सम अटैक उनकी डेथ होने की वजह से पीहू जो थी वो काफ़ी ज़्यादा परेशान थी। और जे एल फिफ्टी वन की जब उसकी उड़ान भरने वाली थी उसी वक्त उसकी डेथ हो चुकी थी, जिसकी वजह से घोष परिवार जो था वो हमेशा हमेशा के लिए ये मकान को छोड़कर चला गया। जहाँ पर शांतनु जो था वो पीहू की एक फ़ोटो मांगने की जिद करता है और तब वो जो अंकल थे वो उन्हें एक फ़ोटो पक, वो उन्हें एक पुरानी फ़ोटो दिखाते हैं जो एक्चुअली पीहू और उनके बेटी की थी, जहाँ पर उस फोटो में पीहू की जो शक्ल थी वो इस पीहू से काफ़ी ज़्यादा मिलती थी, जिसकी वजह से शांतनु और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है। और तब उसे अभी भी यही लग रहा था कि ये सब एक झूठ चल रहा है और उसे असद एक कल्पना मात्र है, जिसकी वजह से वो इस बात पर भी भरोसा नहीं करता। अब यहाँ पर शांतनु जो था वो एक और और कुछ पैसेंजर्स से मुलाकात करता है, जिसमें प्रोफेसर दास भी शामिल थे, जो एक्चुअली एक फिजिक्स के प्रोफेसर थे। और तब वो इस फ्लाइट को बोर्ड करने वाले थे, लेकिन उन्होंने अचानक से इस फ्लाइट को बोर्ड नहीं किया, जिसकी वजह से वो प्रोफेसर दास से इस बारे में बात करते हैं, जहां पर प्रोफेसर दास का ये कहना था कि उन्हें फोबिया होने की वजह से, मतलब उन्हें एयर मतलब उन्हें ऊंचाई का फोबिया होने की वजह से उन्होंने इस फ्लाइट को बोर्ड नहीं किया और उसे असल इस फ्लाइट में कौन था इस बात के बारे में उन्हें भी कुछ नहीं पता। जहां पर शांतनु जो था वो ये डिसाइड करता है कि वो पीहू से ही सारे सवाल करेगा, जिसकी वजह से वो पीहू से इस बारे में, जिसकी वजह से वो पीहू से मुलाकात करता है और तब वो पीहू से ये पूछता है कि आखिर तुम यहाँ, मतलब आखिर हुआ क्या था उस वक्त। जहाँ पर पीहू से ये कहती है कि एक्चुअली जब हम प्लेन उड़ा रहे थे तभी ऑन द एयर अचानक से कोई तो भी लोग आ गए, जहाँ पर उन्होंने मेरे को पायलट को काफ़ी ज़्यादा स्टैब करके मार डाला और उसी साथ उन्होंने भी मुझे गन पॉइंट पे रख कर एक अलग डायरेक्शन पे प्लेन मुड़ाने की जिद की, जहाँ पर मुझे मजबूरन इस प्लेन को अलग डायरेक्शन में मुड़ाना पड़ा और तभी अचानक से काफ़ी सारे टॉर्नेडोस आ चुके थे, जिसकी वजह से मेरे जिसकी वजह से प्लेन जो था वो अपना कंट्रोल लॉस्ट कर रहा था और इसी कंट्रोल लॉस्ट की वजह से ये प्लेन मतलब प्लेन कहाँ पे गया मुझे भी खुद को नहीं पता और मुझे रियलाइजेशन भी नहीं है कि आखिर मैं कौन से ईयर में आके फंस गई हूँ। जिसकी वजह से शांतनु जो था अब ये डिसाइड करता है कि जब दूसरा सर्वाइवर उठेगा तभी वो उससे पूछेगा, लेकिन सबसे पहले वो इस प्लेन के मेन हाईजैकर जिसका नाम था पार्थ मजूमदार उससे बात करेगा, जिसकी वजह से शांतनु जो था वो पार्थ से बात करने का डिसाइड करता है और तभी उसे न्यूज़ में ये बात पता चलती है कि जिस प्लेन को सीबीआई ऑफिस ढूंढ रही थी वो प्लेन एक्चुअली हाईजैकर्स ने हाईजैक किया था और उनकी ये रिक्वेस्ट थी कि वो पार्थ मजूमदार को वापस कर दे, जिसकी वजह से पार्थ मजूमदार जो था उसे दो दिन में ही रिहाई मिलने वाली थी और तब और तब शांतनु जो था वो उसकी रिहाई से पहले उससे मिलने जाता है, जहां पर पार्थ का ये कहना था कि मुझे उस प्लेन के हादसे के बारे में कुछ भी नहीं पता और उसी असर मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बताने वाला, लेकिन जब मैं तीन दिन बाद यहाँ से रिहा होऊंगा तब तुम्हारे हर एक का हिसाब मैं ज़रूर चुकता करूंगा। जहां पर शांतनु जो था वो काफ़ी नाराज़गी से वहां से चले जाता है और तब अपने आप ही इस पूरे खोज को ढूंढना स्टार्ट करता है, जहां पर वो नौरंग के थ्रू इस पूरे फ्लाइट में जितने भी लोग बैठे थे उन सभी की लिस्ट मंगाता है और इसी लिस्ट में प्रोफेसर मित्रा का भी नाम शामिल था। अब यहाँ पर प्रोफेसर मित्रा जो थे वो दूसरे सर्वाइवर थे जो इस प्लेन क्रैश की प्लेन क्रैश में बच चुके थे और जब उन्हें होश आता है तब वो अचानक से जोर जोर से हंसना स्टार्ट करते हैं, जहां पर उनकी जो नर्स थी वो उन्हें थोड़ा कंट्रोल में लाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो जो प्रोफेसर मित्रा थे वो काफ़ी ज़्यादा हंसे जा रहे थे, जिसकी वजह से डॉक्टर्स को ये लग रहा था कि शायद से उनका मानसिक संतुलन बिगड़ चुका है, जिसकी वजह से वो उन्हें बेहोश कर देते हैं और इसकी खबर वो शांतनु को पहुंचा देते हैं। जहां पर शांतनु जो था जब हॉस्पिटल में आने के लिए निकला था तभी प्रोफेसर मित्रा जो थे वो वापस होश में आकर पीहू की जान लेने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तब तक वहां पर हॉस्पिटल की नर्स आ चुकी थी, जहां पर वो नर्स को भी चाकू दिखाते हैं और उसी चाकू के पॉइंट पे वो उसे बाहर लेकर जाते हैं और तब सारे डॉक्टर्स को धमकाते हैं कि अगर कोई भी सामने आया तो मैं इस नर्स का गला काट दूंगा। और तभी शांतनु भी वहां पे पहुंच जाता है जो उन्हें रोकने की कोशिश करता है, लेकिन प्रोफेसर मित्रा जो थे वो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और तभी वो नर्स को धक्का मार के वहां से भाग निकलते हैं। जिसके बाद शांतनु जो था वो प्रोफेसर का पीछा करता है, लेकिन प्रोफेसर मित्रा जो थे वो शांतनु पर ही भारी पड़ जाते हैं, जहां पर उसे डंडे से मारते हैं, जिसकी वजह से शांतनु जो था वो थोड़े समय के लिए गिर जाता है, लेकिन जब वो वापस उठता है तब प्रोफेसर मित्रा वहां से चले चले गए थे, जिसकी वजह से शांतनु जो था वो और भी ज़्यादा परेशान हो चुका था कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि शांतनु जो था वो नौरंग से इस बारे में बात करता है, जहाँ पर नौरंग का ये कहना था कि प्रोफेसर मित्रा जिस कॉलेज में पढ़ाया करते थे उसी कॉलेज में उनका एक और दोस्त था, मतलब उनका एक और प्रोफेसर था जो उसी कॉलेज में काम करता है, जिसकी वजह से अगर तुम चाहो तो उस प्रोफेसर से बात कर सकते हो। जहाँ पर जब शांतनु उस प्रोफेसर से बात करता है तब वो प्रोफेसर उसे पूरी घड़ी समझाते हैं कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। जहाँ पर वो प्रोफेसर उसे ये बताते हैं कि इसके लिए हमें कहानी में काफ़ी साल पीछे जाना पड़ेगा, जब अशोका सम्राट अपने राज्य को जीत चुके थे और उसे साथ पूरे इंडिया पर उनके उन्होंने कब्जा कर रखा था, तभी उन्हें ये ख्याल आया कि इस पूरे जंग में काफ़ी सारे इनोसेंट लोग और काफ़ी सारे ऐसे लोग मारे गए हैं जो पूरी तरीके से बेकसूर थे, जिसकी वजह से उन्होंने ये डिसाइड किया कि जितने भी इनोसेंट और लो, अच्छे लोग हैं उन सभी को वो अलग अलग तरह की एजुकेशन देगा और ये सारी एजुकेशंस में वो अलग अलग तरह के सीक्रेट्स रखेगा, जिसकी वजह से उसने सात लोगों की एक टीम बनाई थी, जहां पर इस सात लोगों की टीम को उन्होंने काफ़ी कुछ सिखाया था और इन सात लोगों की टीम ने मिलकर एक बहुत बड़ी किताब की रचना की थी, जहां पर इस किताब के कुछ पन्ने चोरी होने की वजह से उस वक्त मार्शल आर्ट्स स्पोर्ट का जन्म हुआ। अब यहाँ पर ये जो किताब थी, इस किताब के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें थी, जैसे एलियंस को बुलाना या फिर टाइम ट्रैवल या फिर ऐसी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में लिखा गया है, लेकिन ये किताब अभी किसके पास है इसके बारे में कोई भी ज़्यादा जानकारी नहीं है। और जब अंग्रेज़ों ने इंडिपेंडेंस के बाद खुदाई करना स्टार्ट की, मतलब जब अंग्रेज़ों ने खुदाई करना स्टार्ट की, तब इसी खुदाई में कुछ पेपर्स भी बरामद हुए थे, जहां पर इन पेपर्स के रिलेटेड अगर तुम जानना चाहते हो तो तुम्हें प्रोफेसर मित्रा के घर पे जाना पड़ेगा और वो ये पेपर्स को देखना पड़ेगा। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि शांतनु जो था, जब प्रोफेसर मित्रा से इस बारे में, मतलब प्रोफेसर मित्रा के बारे में जब उस प्रोफेसर से पूछता है, तब उन प्रोफेसर का ये कहना था कि प्रोफेसर मित्रा ज़्यादातर किसी से बात नहीं करते थे और वो अपने आप में ही रहते थे, जिसकी वजह से शांतनु जो था वो प्रोफेसर मित्रा के घर पे जाता है, जहाँ पर प्रोफेसर मित्रा का जो बेटा था वो उन्हें कुछ फाइल्स सौंप देता है और इन फाइल्स के अंदर कुछ तो भी एक्सपेरिमेंट वन नाम का कुछ तो भी टाइटल लिखा था, जिसकी वजह से प्रोफेसर मित्रा मतलब शांतनु को ये बात रियलाइज होती है कि प्रोफेसर दास भी इसके बारे में मुझे बता सकते हैं, बिकॉज प्रोफेसर दास जो थे वो भी प्रोफेसर मित्रा के लिए ही काम किया करते थे, जिसकी वजह से वो प्रोफेसर दास से मिलने जाता है, जहां पर प्रोफेसर दास से मिलने के बाद वो उन्हें सारी सच्चाई बताता है और कहता है कि आपने मुझसे झूठ बोला था कि आपने फ्लाइट बोर्ड नहीं करी थी, उसमें आप मतलब अपने फोबिया की वजह से नहीं बल्कि आपने जानबूझ के इस फ्लाइट को बोर्ड नहीं किया था। जहां पर प्रोफेसर दास का ये कहना था कि मैं तुम्हें सारी सच्चाई बताता हूँ, और तब वो उन्हें ये बात बताते हैं कि प्रोफेसर मित्रा के जो फादर थे वो भी एक तरह के डॉक्टर ही थे और उस वक्त वो एक टाइम ट्रेवल का डिवाइस खोज खोज कर रहे थे और तब इंडिया जो था वो जस्ट जस्ट मतलब अभी अभी आज़ाद हुआ था, जिसकी वजह से इस पूरे टाइम में जब उन्होंने इस रिसर्च को अनेबल किया तब गवर्नमेंट ने इस पूरे रिसर्च को डिसॉल्व कर दिया था because of because of his failure experiments, जिसकी वजह से जिसकी वजह से ये एक्सपेरिमेंट हमेशा हमेशा के लिए डिसॉल्व हुआ। लेकिन प्रोफेसर मित्रा के जो फादर थे उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को वापस जारी रखा था, जहां पर इस एक्सपेरिमेंट के रिलेटेड उन्होंने काफ़ी सारे फॉर्मूलाज बनाए थे, लेकिन इन फॉर्मूलाज के बारे में किसी को भी कोई बात नहीं पता थी। और उसके साथ साथ प्रोफेसर मित्रा के जो फादर थे उन्हें भी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी, जिसकी वजह से बाद में जब प्रोफेसर मित्रा ने प्रोफेसर मित्रा के फादर का प्रोजेक्ट जब हैंडल किया तब उन्होंने काफ़ी सारी मेहनत कर कर इस पूरे इक्वेशन को सॉल्व किया, जहां पर उन्हें यह बात पता चली कि स्पेस टाइम जो है वो एक्चुअली जैसा हम मतलब एक स्पेस टाइम को अगर एक पेपर के एग्जाम्पल से लिया जाए तो जैसे पेपर सीधा चलता है वैसे ही हमारा स्पेस टाइम चलता है, जहां पर पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर सीधे चलते हैं। लेकिन इस जगह पे अगर हमको पास्ट से फ्यूचर में जाना है तब दो ही चीजें हो सकती है, जहां पर हमें अर्थ को रोटेट करना पड़ेगा और ये अर्थ रोटेशन में हम धीरे धीरे फ्यूचर की तरफ बढ़ते हैं और पास्ट हमारा पीछे छूट जाता है। और अगर तो हमें डायरेक्टली फ्यूचर पे जाना है तो इस स्पेस टाइम को तोड़कर ही हम फ्यूचर में जा सकते हैं, जहां पर हम हवा में मतलब जो एटमॉस्फेयर है वहां पर काफी सारे होल्स है और ये जो वॉल्यूम होल्स है इन सारे होल्स के थ्रू ही हम टाइम ट्रैवल को बना सकते हैं, जिसकी वजह से प्रोफेसर मित्रा को ये बात पता चल गई थी कि टाइम ट्रैवल आखिर होता कैसे है, जिसकी वजह से उन्होंने ये डिसाइड किया था कि वो JL50 नाम की एक फ्लाइट को हाईजैक का हाईजैक करेंगे, जहां पर उसे हाईजैक करने के बाद वो इस पूरे नाटक को प्ले करेंगे और उसे असर इस पूरे नाटक को प्ले करने के बाद वो टाइम ट्रैवल को करेंगे ताकि वो अपने एक्सपेरिमेंट को सक्सेसफुल बना सके, जिसकी वजह से उन्होंने पार्थ मजुमदार की हेल्प ली थी, जहां पर पार्थ जो था वो एक्चुअली प्रोफेसर मित्रा का ही एक आदमी था, जिसकी वजह से पार्थ ने उन्हें काफी सारे आदमी ऑफर किए थे और इन सारे आदमियों ने एक साथ मिलकर इस प्लेन को हाईजैक किया था, जहां पर हाईजैकिंग के दौरान ही दौरान ही उन्होंने टाइम ट्रैवल किया था। और ये टाइम ट्रैवल पूरा होने के बाद जब प्रोफेसर मित्रा मित्रा को होश आया तब वो काफी ज्यादा खुश थे कि उनका एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो गया, जिसकी वजह से प्रोफेसर मित्रा जब तुम्हें मारकर मतलब जब तुम हॉस्पिटल से भाग भाग चुके थे तब वो मेरे घर पे आए थे, जहां पर मेरे घर पर आने के बाद उन्होंने मुझसे ये कहा था कि मैंने इस एक्सपेरिमेंट को सक्सेसफुली कर दिया है, बस मुझे अभी ये करना है कि मुझे पार्थ के साथ मिलकर इस पूरे एक्सपेरिमेंट को वापस करना पड़ेगा ताकि मैं इस पूरे एक्सपेरिमेंट को वापस करके एक टाइम ट्रैवलिंग डिवाइस क्रिएट कर सकूं, जिसकी वजह से अगर मैं पार्थ के साथ मिलकर इस पूरे काम को करूंगा तो शायद से और भी ज्यादा अच्छा होगा। जिसकी वजह से प्रोफेसर दास जो थे वो शांतनु से ये कहते हैं कि प्रोफ, प्रोफेसर मित्रा और पार्थ इन दोनों को एक साथ बिल्कुल भी नहीं मिलाना, क्योंकि अगर ये दोनों एक साथ मिल गए तो बहुत बड़ी गड़बड़ी हो जाएगी। जिसकी वजह से शांतनु जो था वो ये डिसाइड करता है कि अब वो क्या प्लान करेगा, लेकिन फिर भी उसका प्रोफेसर दास पे इतना ज़्यादा भरोसा नहीं था और तब वो ये कहता है कि आपकी कहानी सही में अच्छी थी लेकिन मुझे आपके ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। जहां पर प्रोफेसर दास का ये कहना था कि मैं तुम्हें भरोसा दिलाने के लिए मुझे एक घंटा लगेगा और एक घंटे में ही मैं तुम्हें पूरा भरोसा दिला सकता हूँ। जहां पर प्रोफेसर दास जो थे वो कब वो शांतनु के साथ मिलकर अगले दिन पीहू से मिलने जाते हैं, जहाँ पर वो पीहू से ये पूछते हैं कि आखिर तुमने फ्लाइट बोर्ड कब की थी, जहाँ पर पीहू का ये कहना था कि उसने फ्लाइट साढ़े चार बजे बोर्ड की थी, जहाँ पर प्रोफेसर दास शांतनु से ये कहते हैं कि अगर हम साढ़े चार के पहले ही टाइम ट्रैवल को पॉसिबल कर दें, मतलब जिस रूट पे पीहू ने JL50 को उड़ाया था उसी रूट में अगर हम इसी प्लेन को मतलब दूसरे प्लेन को वापस ले जाए तो शायद से टाइम ट्रैवल पॉसिबल हो सकता है और हम वक्त से पीछे जा सकते हैं, जहां पर हम 1984 में पहुंच सकते हैं। और तब पीहू जो थी वो अगले दिन अपने फ्लाइट में वापस आ जाती है, जहां पर वो एक छोटा सा प्लेन जिसमें प्रोफेसर दास, शांतनु और उसके साथ पीहू, ये तीनों जो लोग थे, ये तीनों लोग उसी डायरेक्शन में जाते हैं जिस डायरेक्शन में JL50 को ले जाया गया था। और तभी इसी डायरेक्शन में उसे वापस वही टर्नाडो दिखते हैं जो टर्नाडो उसे काफी साल मतलब 35 साल पहले दिखे थे। और इसी टर्नाडोस के थ्रू ये सभी लोग 1984 में पहुंच जाते हैं, जहां पर 1984 में पहुंचने के बाद वहां पर उन्हें एक रात गुजारनी थी और इस एक रात के दौरान शांतनु जो था वो अपने ऑर्फनेज में जाता है। एक्चुअली शांतनु के पेरेंट्स जो थे उन्होंने बचपन में ही उसे ऑर्फनेज में छोड़ दिया था, जहां पर उसे ऑर्फनेज में छोड़ने के बाद वो लोग वहां से चले गए थे, जिसकी वजह से वो अपने एक्चुअल पेरेंट्स को देखना चाहता था। जहाँ पे वो उसी वक्त उस ऑर्फनेज में जाता है जिस वक्त वो जिस वक्त उसे उस ऑर्फनेज में छोड़ा गया था। और तब वो वहाँ की वार्डन से अब इस ये पूछता है कि क्या आपके यहाँ पर कोई बच्चा आया था क्या, जहाँ पर उस वार्डन का ये कहना था कि आज आज तो किसी भी बच्चे की एंट्री नहीं हुई। लेकिन जैसे ही शांतनु वहां से निकलता है तभी अचानक से एक गाड़ी वहां पे पहुंच जाती है, जहां पर ये जो गाड़ी थी ये गाड़ी गाड़ी से एक शख्स उतरता है और और शांतनु मतलब जो छोटा वाला शांतनु था उसे वो वहीं पर ही छोड़कर वहां से चला जाता है। जिसके बाद जिसके बाद शांतनु जो था उसे ये बात पता चल जाती है कि उसके एक्चुअल पेरेंट्स कौन थे। जहां पर जहां पर हम सभी लोग ये देखते हैं कि शांतनु, पीहू और उसी उसी के साथ साथ प्रोफेसर दास जो थे वो अगली सुबह एक कैफे में बैठे थे, जहां पर ये सभी लोग अपने प्लान के बारे में डिस्कस करते हैं। और तब प्रोफेसर दास का ये कहना था कि मतलब प्रोफेसर मित्रा और पार्थ पार्थ मजुमदार ये दोनों जो है ये दोनों फ्लाइट के एक घंटे पहले मिलेंगे, जिसकी वजह से हमें इस एक घंटे पहले ही इस पूरे प्लान को अंजाम देना पड़ेगा। जहां पर हम अगर इस प्लान को अंजाम देंगे तो शायद से हमें ये करना पड़ेगा कि हमें सबसे पहले पार्थ और उसी के साथ प्रोफेसर मित्रा इन दोनों को रोकना पड़ेगा, क्योंकि 22 साल का जो मैं हूँ मतलब 22 साल के जो प्रोफेसर दास है वो जल्दी ही गाड़ी लेकर आ जाएंगे, साढ़े मतलब चार बजे वो गाड़ी लेकर आ जाएंगे, जहां पर इन्हें फ्लाइट बोर्ड करने के लिए ले जाया जाएगा, जिसकी वजह से मेरे यंगर वर्जन के आने से पहले ही प्रोफेसर मित्रा का खेल खत्म करना पड़ेगा। जिसकी वजह से ये सभी लोग ये प्लान करते हैं कि कौन से न कौन से गाड़ी का जुगाड़ करके ये लोग उस जगह पे पहुंचेंगे। जहां पर पीहू जो थी वो ये कहती है कि गाड़ी मेरे घर से मिल जाएगी, जहां पर मैं अपनी गाड़ी लेकर आऊंगी। और तभी पीहू जो थी वो अपनी गाड़ी लेने के लिए अपने घर पे जाती है, जहाँ पर वो अपने मॉम से थोड़ा बातें करती है और तब वो पीहू की मतलब तब वो अपनी गाड़ी ले जाकर शांतनु और उसके साथ प्रोफेसर दास इन दोनों को बिठाती है। अब यहाँ पर शांतनु जो था जब उस गाड़ी को देखता है तब वो काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पर वो जो गाड़ी थी वो वही सिमिलर गाड़ी थी जो उस मतलब कल रात को आई थी जब वो बचपन के शांतनु को छोड़ने गई थी, ये वही गाड़ी थी। और ये गाड़ी को देख के शांतनु काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पर वो पीहू से ये पूछता है कि क्या तुम्हारा बच्चा मारा गया था क्या, जहाँ पर पीहू ने ये कहा था कि मेरे माँ ने मुझे ये बताया कि मेरे बेटे की मौत हुई थी और मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता, जिसकी वजह से शांतनु को ये रियलाइजेशन हो जाती है कि जो पीहू अब तक हमें दिख रही थी वो और कोई नहीं बल्कि शांतनु की माँ ही है, जिसकी वजह से जिसकी वजह से शांतनु जो था वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। लेकिन ये वक्त इमोशनल होने का नहीं था, जिसकी वजह से शांतनु और प्रोफेसर दास ये उस जगह पे पहुंचते हैं जिस जगह पे प्रोफेसर मित्रा और पार्थ मिलने वाले थे। अब यहाँ पर इस जगह पे जाने के बाद शांतनु जो था वो गोलीबारी करना स्टार्ट करता है, जिसमें पार्थ की डेथ हो जाती है। और तब प्रोफेसर मित्रा जब उसे मारने जाते हैं तभी प्रोफेसर दास जो थे वो पार्थ की गन लेकर प्रोफेसर मित्रा को शूट कर देते हैं, जहां पर इस शूटिंग में प्रोफेसर मित्रा की डेथ हो जाती है। अब यहाँ पर प्रोफेसर मित्रा की डेथ के बाद ये जो सारे टाइम ट्रैवल के पेपर्स थे इन सभी को शांतनु जलाने की फिराक में था, लेकिन प्रोफेसर दास का ये कहना था कि तुम इसे नहीं जलाओगे क्योंकि मैं इतने सालों से इसी प्रोजेक्ट का तो वेट कर रहा था, इसी वजह से मैंने दो बार प्रोफेसर मित्रा की डेथ मतलब प्रोफेसर मित्रा को मैंने दो बार मारा। मैंने एक्चुअली तुमसे झूठ बोला था कि प्रोफेसर मित्रा मुझसे मिलने तो आए थे लेकिन वो मुझसे मिलने के बाद वापस नहीं गए थे क्योंकि मैंने ही प्रोफेसर मित्रा की हत्या की है और उसी असर मैंने इस वाले प्रोफेसर मित्रा को भी मार दिया है, जिसकी वजह से इस पूरे प्रोजेक्ट पे हकदार मेरा ही बनेगा, क्योंकि मैं भी इस फॉर्मूलाज को सॉल्व करना चाहता था लेकिन मेरे पास पैसे ना होने की वजह से मैं ये सब कर नहीं पाया। लेकिन आज मुझे वो मौका मिल चुका है। और तब प्रोफेसर दास जो थे वो शांतनु से उन पेपर्स को ले जाने वाले थे और वहां से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब तक शांतनु जो था वो प्रोफेसर दास को ही शूट कर देता है, जहां पर इस शूटिंग में प्रोफेसर दास की डेथ हो जाती है। और जैसे ही शांतनु बाहर निकलता है उन सारे पेपर्स को जलाने के बाद, तभी अचानक से घड़ी में साढ़े चार बज चुके थे और एक बहुत बड़ा एक बहुत गहरी आवाज शांतनु, पीहू और उसे साथ प्रोफेसर दास इन तीनों को सुनाई देती है, जहां पर शांतनु जो था वो पास में आकर पीहू से ये कहता है कि जल्दी से जल्दी उस ऑर्फनेज में, जिस ऑर्फनेज में शांतनु को रखा गया था, उस ऑर्फनेज में जाकर उस बच्चे को एडॉप्ट कर लो क्योंकि वो तुम्हारा ही बच्चा है। और इतना ही कहते शांतनु जो था वो अपने रियल टाइम में वापस आ चुका था। अब यहाँ पर इस थ्योरी को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये बात माननी पड़ेगी कि प्रोफेसर दास ने कुछ समय पहले ये कहा था कि साढ़े चार बजे अगर इस फ्लाइट को बोर्ड किया जाए, मतलब साढ़े चार बजे इस फ्लाइट को अगर बोर्ड की बोर्ड हुआ था तो फिर इस फ्लाइट के बोर्डिंग होने के मतलब फ्लाइट के बोर्ड होने होते वक्त साढ़े चार बजे ही ये टाइम ट्रेवल पॉसिबल हुआ था, जिसकी वजह से अगर ये साढ़े चार के पहले तक इन्होंने अगर इस काम को पूरा नहीं किया तो ये अपने वक्त में वापस नहीं जा पाएंगे। जहां पर शांतनु जो था उसने ये साढ़े चार के पहले ही डॉक्टर मित्रा और उसके साथ पार्थ को मार डाला था, जिसकी वजह से ये सभी लोग वापस आ चुके थे। जहां पर शांतनु जो था वो प्रेजेंट टाइम में वापस आ चुका था। और यहीं पर ही हम पास्ट की कुछ घटनाओं को देखते हैं, जहां पर हम ये देखते हैं कि शांतनु की जो मॉम थी यानी पीहू, वो शांतनु को गोद ले लेती है, जहां पर वो शांतनु को गोद लेने के बाद वो उसका पूरा ख्याल रखती है। और यहीं पर ही हम कहानी को प्रेजेंट में आता हुआ देखते हैं, जहां पर शांतनु जो था वो अपनी वाइफ के साथ एक फ्लाइट में बैठा था और यहीं पर ही उसकी मुलाकात अपनी मॉम यानी पीहू से होती है ऑर्फनेज में, जहां पर वो ऑर्फनेज में कुछ गिफ्ट्स वगैरह बांट रही थी। और इसी गिफ्ट्स को बांटते वक्त शांतनु जो था वो पीहू से ये कहता है कि मतलब अपनी मॉम से ये कहता है कि मुझे कुछ सपना आया था लेकिन वो सपना कभी सच नहीं हो सकता। और यहीं पर ही ये कंप्लीट सीरीज खत्म होती है। तो फिर आपके मन में काफ़ी सारे सवाल होंगे कि आखिर ये सब हुआ कैसे। तो मैं बता दूं कि सबसे पहले साढ़े चार वाला फॉर्मूला अगर मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो मैं आपको ये बताऊंगा कि साढ़े चार बजे जो था, साढ़े चार बजे ही jl50 जो थी वो टाइम ट्रैवल को पास ऑन करती है, जिसकी वजह से साढ़े चार बजे से पहले अगर इन्होंने प्रोफेसर मित्रा को नहीं मारा होता तो ये अपने वक्त में वापस तो आ जाते, लेकिन प्रोफेसर मित्रा की डेथ नहीं होती, जिसकी वजह से अगर प्रोफेसर मित्रा मरते ही नहीं तो शायद से प्रोफेसर मित्रा और पार्थ ये दोनों एक मिलकर एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट करते और इस एक्सपेरिमेंट में एक पूरा टाइम ट्रैवल मतलब जो ये पूरा टाइम है ये पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता। और दूसरा सवाल कि क्या ये सब सब ये सब एक्चुअली शांतनु का एक तरह से सपना था? तो फिर तो फिर ऐसा नहीं है। शांतनु में एंड में मतलब शांतनु ने जब अपनी मॉम को यानी पीहू को जब ये बात बताई थी तभी हम शांतनु को अपने नॉर्मल वक्त में वापस आता हुआ देखते हैं। और तब शांतनु जो देख रहा था जहां पर पीहू जो थी जब उसे अब गोद लेती है तब यह एक्चुअली शांतनु का सपना ही था, जिसकी वजह से ये सारी सीरीज जो है ये एक सच है ना कि एक सपना, जिसकी वजह से ये सारे सवाल आपके क्लियर हो गए होंगे। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये सीरीज़। और अगर आपने ये सीरीज़ अभी तक नहीं देखी है तो जल्दी से देख लीजिएगा। साइंस फिक्शन में ये फर्स्ट टाइम ऐसा एक्सपेरिमेंट किया गया है जिसके पहले ये एक्सपेरिमेंट आज तक कभी पॉसिबल ही नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से आप अगर चाहे तो इस सीरीज़ को देख सकते हो। चार एपिसोड्स की ये सीरीज़ है और हर एक एपिसोड आधे आधे घंटे का है, जिसकी वजह से आप इसे दो घंटे में ही कंप्लीट कर पाओगे। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।